आइए अब हम समझते हैं कि समता अंश पूंजी होती क्या है। समता अंश पूंजी से तात्पर्य उस अंश से है जिसमें कि ये जो अंशधारी होते हैं, ये एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं या मुख्य भूमिका निभाते हैं। यही जो कंपनी के रिस्क टेकर भी होते हैं, मतलब किसी भी तरीके का हास होता है तो ये वो लोग होते हैं जो सर्वप्रथम इस रिस्क को या लॉस को वहन करते हैं। हम ये कह सकते हैं कि जो समता अंश पूंजी के धार को धारण करने वाले होते हैं, वो जो लोग होते हैं या वो अंशधारी होते हैं, वो इसमें एक मुख्य भूमिका अदा करते हैं। साथ ही साथ हम इसे कह सकते हैं कि समता अंश पूंजी को धारण करने वाले या साधारण अंश पूंजी को धारण करने वाले अंशधारी जो होते हैं, वो कंपनी पर मालिकाना हक भी रखते हैं। आइए समता अंश पूंजी को जानने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और समता अंश पूंजी की विशेषताओं को समझते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम एक एक करके इनकी जो विशेषताएं हैं उनको जानेंगे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। पहली विशेषता कहती है कि ये उद्योग की स्थायी पूंजी होती है और इसकी वापसी उद्योग के जीवन काल में नहीं होती। बिल्कुल सही बात है कि ये वो पूंजी होती है जो कि उद्योग की स्थायी पूंजी होती है, मतलब उद्योग का जब तक जीवन चलता रहता है तब तक इसकी वापसी नहीं होती है, है ना। लेकिन इसके जीवन काल के समापन के पश्चात इसका जो की वापसी होती है वो जो समता अंश पूंजीधारी होते हैं उनको सबसे अंतिम में होती है। सबसे पहले जो जाती है वो क्रेडिटर्स को जाती है या ऋण देने वाले ऋणदाताओं को जाती है, फिर प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जाती है और उसके बाद अंतिम में समता अंशधारियों को जाती है। आगे दूसरा बिंदु हम देखते हैं, जो दूसरी विशेषता कहती है वो यह है कि यदि उद्योग में कोई लाभ न हो तो इस प्रकार के अंश पूंजी में कोई लाभांश नहीं दिया जाता। बिल्कुल सही बात है। अगर जो हम उद्योग चला रहे हैं या जो भी व्यवसाय हम चला रहे हैं, अगर उसमें किसी प्रकार का लाभ नहीं होता है तो ये अंशधारी होते हैं या साधारण अंशधारी वह अंशधारी होते हैं जिन्हें किसी भी प्रकार का लाभांश नहीं दिया जाता। जबकि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स जो हम बात कर रहे थे उनको कोई ना कोई अंश दिया जाता है या डिविडेंड्स हम कह सकते हैं या लाभांश कह सकते हैं, वो देते हैं। पर जो समता अंशधारी होते हैं या साधारण अंशधारी होते हैं उनको किसी भी प्रकार का लाभांश नहीं दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अगला बिंदु देखते हैं। अगला बिंदु क्या है? साधारण अंश पूंजी से उद्योग को प्रारंभिक पूंजी प्राप्त होती है, उस पर ही उद्योग का जोखिम निर्भर करता है। बिल्कुल सही बात है। जो ये पूंजी होती है या मुख्य पूंजी होती है या प्रारंभिक पूंजी होती है, जैसे कि हमने पहले बिंदु में समझा, ये एक स्थायी पूंजी होती है और उस पर ही उद्योग का जोखिम निर्भर करता है। इससे ये स्पष्ट होता है कि जो समता अंशधारी होते हैं वो एक प्रकार से अपने व्यवसाय पर मालिकाना हक रखते हैं और साथ ही साथ ये ही वो लोग होते हैं जो जोखिम को वहन करते हैं। और इसमें ये वो लोग ये या ये वो लोग होते हैं या इस तरह के अंशधारी वो लोग होते हैं जो व्यवसाय को चलाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। आइए इनसे होने वाले लाभों को जानेंगे कि इससे किस प्रकार के लाभ होते हैं। आप जैसे कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, इनसे होने वाले लाभों को दो भागों में बांटा गया है। पहला भाग है कि कंपनी को लाभ और दूसरा भाग है विनियोजकों को लाभ। आइए देखते हैं कि कंपनियों को किस प्रकार के लाभ होते हैं। कंपनी को लाभ में हम पहला देखते हैं कि यह कंपनी को स्थायी पूंजी के रूप में प्राप्त हो जाता है। बिल्कुल सही बात है, जो समता अंश होता है वह एक स्थायी पूंजी के रूप में कंपनी को प्राप्त होता है। इसके बेसिस पे ही क्या होता है, एक व्यवसाय को खड़ा किया जाता है, उसको रन किया जाता है, उसको आगे बढ़ाया जाता है। ठीक है, दूसरा बिंदु कहता है या दूसरा जो लाभ है वो है समता अंशधारियों को अनिवार्य रूप से लाभांश देना अनिवार्य नहीं है। फलस्वरूप कंपनी के लाभांश नीति लोचक पूर्ण होती रहती है। अर्थात स्पष्ट है कि जैसे कि मैंने विशेषताओं में बताया था कि अगर कोई कंपनी क्या है, किसी काल में या किसी वर्ष अगर उसको लाभार्जन नहीं हो रहा है तो समता अंशधारी या साधारण अंशधारी वे लोग होते हैं जिनको लाभांश वितरित नहीं किया जाता या नहीं दिया जाता है है ना? क्योंकि समता अंशधारी एक मालिकाना हक रखते हैं या उस व्यवसाय के मालिक होते हैं, सीधी सीधी बात हम कह सकते हैं। तीसरी जो इसकी इसका लाभ है वो कहता है कि आवश्यकता अनुसार कंपनी द्वारा अर्जित लाभ का पुनर्वियोजन सरलता से किया जा सकता है। बिल्कुल सही बात है, अगर कंपनी कोई लाभ अर्जित कर रही है तो साधारण अंशधारी को ये अधिकार होता है कि वे क्या कर सके, अर्जित लाभ को और कहीं विनियोजित कर सके या पुनर्विनियोजित कर सके, जिससे कि वो अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा सके, अपने व्यवसाय को सुचारू रूप से आगे बढ़ा सके, साथ ही साथ उसका विकास एवं विस्तार कर सके। आइए आगे बढ़ते हैं और उसके चौथे लाभ को देखते हैं। चौथा लाभ कहता है कि सामान्य अंश पूंजी से प्राप्त की गई संपत्तियां प्रभार विहीन होती है, जो कि एकदम स्पष्ट है। पांचवा बिंदु कहता है कि आर्थिक एवं वित्तीय संकट के समय समता अंश पूंजी एक सुरक्षा कवच का कार्य करती है। बिल्कुल सही बात है, जब भी कोई वित्तीय संकट आता है तो ये वही अंशधारी होते हैं जो कि व्यवसाय को बचाने का कार्य करते हैं। ठीक है, अगर ये नहीं होंगे तो व्यवसाय को बचाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगा।
आइए आगे बढ़ते हैं और इसे और अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं कि इसका अगला लाभ क्या है। छठवां लाभ कहता है कि समता अंश कंपनी के लिए दीर्घकालीन वित्त का सर्वोत्तम साधन है। यह एक स्थायी पूंजी होता है, ठीक है, और साथ ही साथ ये जो होता है एक बेसिक जो कैपिटल होता है हम कह सकते हैं, तो ये जो होता है कंपनी को दीर्घकाल वित्त प्रदान करने का स्रोत होता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने समता अंश के द्वारा जो कंपनी को किस प्रकार के लाभ हो रहे हैं वो देखा है और जाना है। आइए हम हम देखते हैं कि इसके द्वारा विनियोजकों को किस प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। जो विनियोजकों को प्राप्त होने वाले लाभ हैं वो आपकी स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से दिखाए गए हैं। पहला लाभ कहता है कि जो विनियोजक होते हैं वो अगर उनकी जो आय है, कंपनी की आय में वृद्धि के फलस्वरूप जो हो रही वृद्धि होती है, मतलब अगर कंपनी की आय में वृद्धि हो रही है तो विनियोजकों की आय में भी वृद्धि होगी, क्योंकि जैसे ही आ, कोई लाभ प्राप्त होता है तो विनियोजक जो होते हैं उनको ये लाभ उनके परसेंट के अनुसार क्या क्या जाता है, दिया जाता है। जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं उनके जो रेट होते हैं, जो लाभ डिविडेंड्स हैं या प्रॉफिट्स देने के, वो फिक्स होते हैं। बट इनको जो होता है, जो समता अंश जो विनियोजक होते हैं, इनके जो लाभांश जो होते हैं इनका कोई रेट फिक्स नहीं होता है। लेकिन फिर भी क्या होता है कि जो अगर कंपनी की आय में वृद्धि हो रही है तो विनियोजक की आय में भी वृद्धि ज़रूर होगी। दूसरा बिंदु कहता है कि मतदान द्वारा कंपनी के प्रबंध में सक्रिय भागीदारी होती है। बिल्कुल सही बात है, इनको मतदान करने का पूरा पूरा अधिकार होता है, क्योंकि मैंने कहा कि इनको हम क्या कह सकते हैं, कंपनी के ओनर भी कह सकते हैं, क्योंकि अभी तक हम ओनर फंड की बात कर रहे हैं, तो ये वो अंशधारी होते हैं जो कंपनी के ओनर्स की तरह भी कार्य करते हैं। और साथ ही साथ ये क्या करते हैं, मैनेजमेंट में क्या कर सकते हैं, अपने कुछ हस्तक्षेप कर सकते हैं, साथ ही मैनेजमेंट को कह सकते हैं कि आप इस व्यवसाय को इस तरीके से चलाइए या रन करिए। आगे बढ़ते हैं और अगले लाभ को देखते हैं। अगला लाभ कहता है कि कंपनी के प्रगति काल में अंशों के बाजार मूल्य में वृद्धि होती है। बिल्कुल सही बात है। जैसा ही आपने देखा होगा कि अक्सर आप शेयर स्टेटमेंट देखेंगे तो आप देखते हैं कि जो शेयर्स है उसमें उछाल आया। तो कैसे उछाल आया, वो कूद पड़ा नहीं। जब भी कोई कंपनी में प्रॉफिट्स अर्न करती है तो उसके शेयर्स अपने आप उसमें उछाल आता है, मतलब उसके अंशों में भी, उसके अंशों के बाजार मूल्यों में भी उसका प्रभाव पड़ता है और वह ऊपर की ओर जाता है। ठीक है, और फिर नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि जो साहसी एवं महत्वाकांक्षी विनियोजक होते हैं, उनके लिए आय का सर्वोत्तम साधन होता है। साथ ही साथ अगला और अंतिम बिंदु कहता है कि वास्तविक स्वामी होने के कारण अंशधारी कंपनी के विकास में सहायक है। जैसे मैंने आपको पहले कहा है कि ये क्षमता अंशधारी होते हैं, इनसे प्राप्त जो पूंजी होती है, स्थायी पूंजी होती है, ये बेसिक पूंजी होती है। साथ ही साथ क्षमता अंशधारी जो होते हैं, वो इस अपनी कंपनी को आगे बढ़ाने में, इसके विकास एवं विस्तार में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। साथ ही साथ ये एक बेस होते हैं किसी भी कंपनी के विकास के लिए। तो इससे यह अंतिम लाइन को हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं, अंतिम लाभ को हम अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने क्या देखा है कि समता अंश से होने वाले लाभ। पहला हम, हमने किसमें देखा? पहला हमने देखा कि कंपनी के लिए किस प्रकार लाभ प्रदान करता है और दूसरा हमने देखा कि विनियोजकों के लिए ये किस प्रकार लाभ प्रदान करते हैं। अब जैसे हर सिक्के के दो पहलू होते हैं तो हम देखते हैं कि लाभ तो ठीक है, लेकिन इनसे होने वाली हानियाँ क्या-क्या हैं। आइए देखते हैं और चलते हैं आपकी स्क्रीन पर। आपकी स्क्रीन पर जैसे कि दिख रहा है कि समता अंश से होने वाले दोष, वो है पहला कंपनी के लिए किस प्रकार के दोष उत्पन्न करता है, आइए देखते हैं। जो समता अंश के दोष हैं वो कंपनी के लिए कंपनी पर महत्वपूर्ण नियंत्रण हो जाता है। किन लोगों का? विनियोजकों का कंपनी पर महत्वपूर्ण नियंत्रण हो जाएगा, जिससे कि अगर मैनेजमेंट को कुछ कंपनी के विकास एवं विस्तार से कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं, मान लो विनियोजक इसमें हस्तक्षेप करते हैं, तो इससे क्या होगा, कंपनी को लॉस होगा। तो हर टाइम विनियोजकों का हस्तक्षेप सही नहीं होता है ना, और उनका जो पूरा पूरा नियंत्रण भी सही नहीं है। फिर बात आती है कि कंपनी को ट्रेडिंग ऑन इक्विटी से जो लाभ प्राप्त होना चाहिए वो नहीं होगा। इसके बाद बात होती है कि निर्गमित समता अंश पूंजी को अति पूंजीकरण की स्थिति में कम करना कठिन हो जाता है। और चौथा बिंदु कहता है कि कंपनी के मूल्यों में अनावश्यक परिकल्पना फलस्वरूप कंपनी की साख पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। बिल्कुल सही बात है, ऐसी स्थिति में जो कंपनी की साख है वो गिर जाती है। जैसे ही अगर हम देखेंगे, आप लोगों ने सुना होगा कि कंपनी के शेयर्स उछलने वाले हैं या उसके शेयर्स उभरने वाले हैं, उनके शेयर्स के भाव बढ़ने वाले हैं, तो बहुत से जो शेयर मार्केट में शेयर पे पैसा लगाते हैं वो लोग क्या करते हैं, इस हड़बड़ी में बहुत सारे शेयर्स खरीदते हैं। और इन केस अगर ऐसा होता है कि उनके शेयर्स में उछाल नहीं आया तो उन कंपनियों की साख गिर जाती है। तो इस तरीके से जो कंपनी के मूल्यों में जो अनावश्यक परिकल्पनाएं होती हैं कि नहीं इनके अंशों का मूल्य बढ़ने वाला है, इनके अंशों में खूब पैसा लगाना चाहिए, और ऐसा नहीं हुआ, तो इनमें कंपनी की साख पर बहुत बुरा असर पड़ता है और कंपनी पर भी इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। तो इससे होने वाले दोषों को भी हमने समझा है कि कंपनी के लिए किस प्रकार के दोष उत्पन्न करती हैं।
आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि विनियोजकों के लिए ये किस प्रकार के दोष उत्पन्न करती है। विनियोजकों के लिए उत्पन्न होने वाले दोषों में से जो पहला दोष होता है वो है कि जो विनियोजकों पर निश्चित आय प्राप्त करता है आप तो जो विनियोजक इस पर निश्चित आय प्राप्त करता है उनको किसी न किसी प्रकार की हानि होती है, क्योंकि जैसे ही कंपनी जो है लॉस में जाएगी साथ साथ विनियोजक भी उनके साथ साथ लॉस में जाएँगे। दूसरी बात आती है कि आय की अनिश्चितता रहती है, क्योंकि प्रॉफिट्स कितने होंगे इस पर बेस्ड है कि अगर कम व्यवसाय को या व्यवसायी को अगर लाभ हो रहा है तभी तो अपने लाभों को उचित रूप से वितरित करेगा, लेकिन अगर प्रॉपर प्रॉफिट्स नहीं हो रहे हैं तो लाभांश का वितरण जो है वो मुश्किल हो जाएगा और इस स्थिति में जो आय जो है वो अनिश्चित रहेगी, क्योंकि लाभांश की दरों की परिस्थितियों के अनुसार परिवर्तन होता रहता है। ठीक है, फिर जो तीसरा बिंदु है वो कहता है कि कंपनी के कठिनाई के दिनों में विशेषकर मंदी काल के मूल्यों में कमी तथा फलस्वरूप विनियोजकों को हानि होती है। बिल्कुल सही बात है। जैसे कि आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि मंदी काल में अक्सर व्यवसायियों को हानि होती है, तो साथ ही साथ व्यवसायियों को हानि होने के साथ साथ उनके जो विनियोजक होते हैं या साधारण अंशधारी होते हैं उनको भी कहीं ना कहीं इस प्रकार की हानि का सामना करना पड़ता है। अगला और अंतिम बिंदु क्या देखते हैं कि समापन के समय सबसे अधिक हानि समता अंशधारी को ही होती है, क्योंकि जो कंपनी की समस्त देनदारियों के बाद जो भी बची हुई राशि होती है वो सबसे पहले क्रेडिटर्स को जाएगी, यानी जो ऋणदाता हैं जिन्होंने ऋण दिया है उनको जाएगी, उसके बाद जाती है प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को और लास्ट में जाती है समता अंशधारियों को। तो बच्चों इतना डिटेल में जानने के बाद आई होप आपको समता अंश जो होता है या इक्विटी शेयर्स जो होते हैं वो समझ में आया होगा। अब एक छोटा सा समरी देख लेते हैं समता अंशधारियों का कि समता अंश होता क्या है। जो समता अंश होता है ये उद्योगों की एक स्थायी पूंजी होती है, ठीक है। इन साधारण अंशधारियों को हम कह सकते हैं कि ये उस व्यवसाय पर मालिकाना हक रखते हैं, साथ ही साथ इनसे जो होने वाले इन व्यवसाय में जो होने वाले लॉस है या रिस्क है उसको वहन करना भी इन्हें ही पड़ता है, इन समता अंशधारियों को। और साथ ही साथ यही वो लोग होते हैं जो कि जो भी मालिकाना हक होने के कारण एक्चुअली जो जीवन काल में इन्होंने विनियोग किया है, जब तक जीवन काल रहेगा तब तक उनको उनके लगाए हुए पैसे वापस नहीं मिलेंगे। और कंपनी के समापन के बाद भी जो भी देनदारियां होती हैं क्रेडिटर्स को, आई I mean mean, जो ऋणदाता होता है उनको, अगेन प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को, उसके बाद जो नंबर आता है वो समता अंशधारी का आता है। तो इस तरीके से हमने समता अंशधारी को डिटेल में अच्छी तरीके से समझ लिया है। आई होप समता अंश होता क्या है वो आपको अच्छी तरीके से समझ आया होगा, क्योंकि समता अंश और प्रेफरेंस शेयर्स ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको समझना बहुत अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स की तरफ। आइए, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स तब से मैं एक नाम ले रही हूँ जिसे हम पूर्वाधिकार अंश कहते हैं हिंदी में, ठीक है। अब जो पूर्वाधिकार अंश कैसे होते हैं, जैसे कि प्रेफरेंस या पूर्वाधिकार सबसे बेसिक वर्ड है। आप लोगों ने सुना होगा कि जिसको प्रेफरेंस मिलता है फर्स्ट प्रायोरिटी उसी को दिया जाता है, मतलब जिसको भी पहले चुना जाएगा तो उसको पहले वो चीज़ें दी जाएंगी, ठीक है। तो मान लीजिए किसी कंपनी को लाभ हो रहा है तो जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स होते हैं उनको क्रेडिटर्स के बाद जो होता है, जो भी लाभांश होता है वो फिक्स्ड रेट में दिया जाता है, ठीक है। तो आइए जानते हैं कि पूर्वाधिकार अंश जो होते हैं उसको किस प्रकार से समझा जाता है। अब ये पूर्वाधिकारी जो अंश होते हैं इनको दो प्रकार के विशेष अधिकार प्राप्त होते हैं। पहला जो विशेष अधिकार होता है कि एक निश्चित दर में लाभांश देने के संबंध में इनको प्राथमिकता दी गई है, मतलब जो भी कंपनी प्रॉफिट्स गेन करेगी वो डिविडेंड्स के रूप में इनको एक फिक्स्ड रेट में देगी, जो कि समता अंश में नहीं था, ठीक है। दूसरी चीज़, कंपनी के समापन की दशा में पूंजी को वापस लौटाने की जो प्राथमिकता है वो क्रेडिटर्स के बाद इनकी आती है, पहले क्रेडिटर्स की रहेगी और समता अंश से पहले इन प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स की रहेगी या पूर्वाधिकारी अंश की रहेगी, ठीक है। तो इससे ये बात से क्लियर हो जाती है कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स या पूर्वाधिकारी अंशधारी वे लोग होते हैं जिन्हें एक फिक्स्ड रेट पर डिविडेंड्स या लाभांश प्राप्त होता है किसी भी व्यवसाय से, अगर उन्होंने उसमें विनियोग किया है तो। दूसरी चीज़, जब कंपनी समापन की दिशा में रहेगी तो समापन की दिशा में क्या होगा, जब भी पूरी देनदारी के बाद इनका नंबर आता है कि इनको पैसे या पूंजी वापस लौटाई जाएगी और समता अंशधारी जो होते हैं इनके बाद आते हैं। और तीसरी बात, जैसे कि समता अंशधारियों को वोट देने का अधिकार होता है, ये प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को ऐसे किसी भी प्रकार के अधिकार प्राप्त नहीं है या नहीं दिए गए हैं। आगे बढ़ते हैं, अब पूर्वाधिकारी अंशों के प्रकार। पहला जो दिख रहा है वो है संचयी तथा असंचयी। संचयी मतलब इकट्ठा करना। अब जैसे कि नाम से स्पष्ट है कि संचयी पूर्वाधिकार अंश वे पूर्वाधिकार अंश होते हैं जिनमें हर साल जब भी लाभ प्राप्त होता है फिक्स्ड रेट में इस प्रकार के अंशधारियों को वो डिविडेंड्स दिए जाते हैं। बट अगर कोई साल ऐसा होता है कि उनको प्रॉपर प्रॉफिट्स नहीं हुए या प्रॉफिट्स नहीं हुए या फिर लॉस में गई, गई कंपनी, तो उस साल उनको क्या होगा, वो प्रॉफिट्स नहीं दिए जाएंगे, ठीक है। लेकिन वो जो आगे आने वाले सालों में अगर प्रॉफिट होता है, आगे आने वाले सालों में प्रॉफिट हुआ कंपनी को, तो उस साल का डिविडेंड तो पूर्वाधिकारी अंश को, अंशधारियों को जाएगा, साथ ही साथ जो जिस साल का अंश या डिविडेंड नहीं गया था या प्रॉफिट नहीं गया था, वो भी उनको जाएगा। मतलब बीते हुए सालों का और साथ साथ जो चलने वाला साल है, वर्तमान साल है, दोनों का लाभ जो है उनको दिया जाएगा किसको? पूर्वाधिकारी अंश को। तो यही होता है संचयी पूर्वाधिकार अंश, ठीक है। दूसरा होता है असंचयी। असंचयी जैसे नाम से स्पष्ट है कि जिस साल प्रॉफिट हुआ उस साल फिक्स्ड रेट पे उनको क्या दे दिया, डिविडेंड्स दे दिए। बट जिस साल लॉस हुआ या प्रॉफिट नहीं हुए उस साल उनको प्रॉफिट्स नहीं दिए गए, डिविडेंड्स नहीं दिए गए। लेकिन आगे नेक्स्ट आने वाले ईयर्स में या सालों में जो प्रॉफिट होगा उसी साल का प्रॉफिट उनको दिया जाएगा। पिछले बीते सालों का जिनका प्रॉफिट उनको नहीं दिया गया है वो उसमें क्यूमुलेटिव नहीं किया जाएगा या उनको कैरी फॉरवर्ड करके नहीं दिया जाएगा, वो वहीं पे रह जाएगा, ठीक है। तो ये थे संचयी तथा असंचयी पूर्वाधिकारी अंश। दूसरा जो है वो है भागीदारी तथा अभागीदारी अंश। अब इसमें क्या होता है, जैसे कि आपको पता है कि जो पूर्वाधिकारी अंश होते हैं उनको एक फिक्स्ड रेट में क्या दिया जाता है, प्रॉफिट दिया जाता है, बिल्कुल सही बात है। लेकिन अब जो बचा हुआ अमाउंट है, जो भी साधारण जो लाभांश बचा है वो साधारण अंशधारियों में वितरित होगा। उसके बाद भी जो लाभांश बचा हुआ है, शेष लाभ, वो फिर से जब इन पूर्व अंशधारियों को दिया जाता है या पूर्वाधिकारी अंशधारियों को दिया जाता है, तो इस प्रकार के जो पूर्वाधिकारी अंश होते हैं उन्हें हम कहते हैं भागीदारी, ठीक है। ठीक इसके अपोजिट कि फिक्स्ड रेट में जो डिविडेंड्स मिलने थे वो मिल गए, अलग से उनको कोई प्रॉफिट शेयर नहीं हो रहा है आफ्टर शेयरिंग विद जो इक्विटी शेयर होल्डर्स, ठीक है। सो जो ये जो भागीदारी वाले पूर्वाधिकारी अंश होते हैं इनको दो प्रकार से लाभांश मिलते हैं, एक तो निश्चित लाभांश के रूप में और एक शेष लाभांश के रूप में। निश्चित लाभांश कौन सा होता है, जो फिक्स्ड रेट पे लाभांश मिल रहा है वो, और शेष लाभांश क्या बताया मैंने कि जब जो बचा हुआ लाभांश रहता है, जब आफ्टर क्रेडिटर्स के बाद जब प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को मिला, फिर जो लाभांश बचा है वो किसको गया, इक्विटी शेयर होल्डर्स को, ठीक है, मतलब समता अंशधारियों को, साधारण अंशधारियों को। और उसके बाद भी जो शेष लाभांश बचा है जब वो फिर से पूर्वाधिकारी अंश को मिलता है तो इस प्रकार के पूर्वाधिकारी अंशधारियों को हम क्या कहते हैं, भागीदारी पूर्वाधिकारी अंशधारी, ठीक है। ठीक इसके विपरीत जो होता है अभागीदारी पूर्वाधिकारी अंशधारी होते हैं, क्योंकि केवल इनको फिक्स्ड रेट में जो डिविडेंड्स मिलने थे वही मिलेंगे, एक्स्ट्रा कोई भी प्रॉफिट्स उनके साथ शेयर नहीं किए जाएंगे। अब आती है बात परिवर्तनीय व अपरिवर्तनीय पूर्वाधिकारी अंशधारी की। तो परिवर्तनीय पूर्वाधिकारी अंशधारी वे होते हैं जो कि अपने फिक्स्ड रेट में डिविडेंड्स जो लेते हैं, साथ ही अपने जो अंश हैं उनको एक समय के पश्चात साधारण अंश में कन्वर्ट करना चाहते हैं और वो करते हैं। तो इस तरीके के जो पूर्वाधिकारी अंशधारी होते हैं उन्हें हम परिवर्तनीय अंशधारी परिवर्तनीय पूर्वाधिकारी अंशधारी कहते हैं। ठीक इसके विपरीत जो पूर्वाधिकारी अंशधारी हैं, अपने शेयर्स को या अपने अंश को एक समता अंश में नहीं विनियोग करना चाहते या नहीं परिवर्तित करना चाहते, इसे हम अपरिवर्तनीय पूर्वाधिकारी अंशधारी कहते हैं। तो बच्चों, इस तरीके से हमने तीन जो प्रकार है उनको समझा है। आइए हम चौथे प्रकार को देखते हैं। शोध्य पूर्वाधिकारी अंशधारी वो होते हैं कि जिसमें दिए गए समय के बाद इनमें कोई चेंजेस करने होते हैं, और ठीक इसके विपरीत जो होते हैं अशोध्य परि अशोध्य पूर्वाधिकारी अंशधारी होते हैं जो शोध्य पूर्वाधिकारी अंशधारी की तरह कार्य नहीं करते। तो बच्चों, इस तरीके से हमने पूर्वाधिकारी अंश तथा उनके, उनको किस प्रकार से पूर्वाधिकार प्राप्त होते हैं और साथ ही साथ वे कितने प्रकार के होते हैं उनको जाना। आइए इसको समराइज कर लेते हैं। समराइज करने के बेसिस पर पूर्वाधिकार अंश क्या होते हैं? ये वे अंशधारी होते हैं जिनको एक फिक्स्ड रेट पर प्रॉफिट दिए जाते हैं या लाभांश प्राप्त होते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़, इनको क्या होता है, जब भी कंपनी के समापन की दिशा में, ठीक है, जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं, जितनी भी पूंजी है वापस लौटाने के बाद क्रेडिटर्स के बाद ही इनको प्राथमिकता दी जाती है और समता अंशधारी के पहले इनको प्राथमिकता दी जाती है। फिर तीसरी बात, इन्हें वोट करने का अधिकार नहीं होता और जो समता अंशधारी होते हैं उनको वोट करने का अधिकार होता है। तो एक छोटा सा डिफ्रेंसिएशन भी हमने समझा है, आगे डिटेल में इसके डिफ्रेंसिएशन को और समझेंगे और इसे अच्छी तरीके से जानने की कोशिश करेंगे। पूर्वाधिकारी अंश को समझने के बाद आइए इनके लाभ और हानियों को जानते हैं और देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं इनसे होने वाले लाभ क्या-क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये ऐसे विनियोक्ताओं से वित्त उपलब्ध कराता है जो अपनी पूंजी सुरक्षा तथा ज़्यादा निश्चितता के साथ आपका उपार्जन करना चाहते हैं। अब ये आय का जो उपार्जन करना चाहते हैं ये एक निश्चितता के साथ करना चाहते हैं, इसीलिए ये लोग इस तरीके से क्या करते हैं, अंशों को प्राप्त करते हैं। मतलब प्रेफरेंस शेयर्स इसलिए खरीदते हैं क्योंकि एक फिक्स्ड रेट पे उनको उनके जो उनके जो लाभांश हैं वो मिलते रहें, है ना, उनमें जो है वो कमी ना आए। इसीलिए इस सेफ्टी पर्पज़ से वो क्या करते हैं, उनका जो आय है वो नियमित रूप से बना रहे, इसलिए ये लोग क्या करते हैं, इन अंशों को खरीदते हैं या इस प्रकार के जो शेयर होल्डर्स बनते हैं या अंशधारी बनते हैं। बाहरी लोगों को पूर्वाधिकारों अंशों के निर्गमन से कंपनी पर नियंत्रण प्रबंधकों के हाथों में रहता है, क्योंकि इन्हें वोट देने का अधिकार नहीं होता। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये पूर्वाधिकारी जो अंशधारी होते हैं या प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, हम इजी लैंग्वेज में कहें तो इन लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं होता, जिससे कि इनका कंपनी पर जो नियंत्रण है वो नहीं होता। सीधी सी बात है। फिर पूर्वाधिकारी अंशों पर लाभांश की दर स्थायी होती है, ठीक है। इसके स्थायी होने के कारण कंपनी जो है इक्विटी पर व्यापार की नीति को अपना सकती है। साथ ही साथ लाभों में से पूर्वाधिकारी अंशधारियों को स्थायी दर में लाभांश देने के बाद समाधान अंशों या साधारण अंशों पर लाभांश की दर को बढ़ाया जा सकता है। मतलब जो भी एक प्रकार का प्रोसेस होता है, इसमें क्या होता है कि कंपनी जो है इक्विटी पर व्यापार भी कर सकती है, साथ ही साथ जो अपने प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स है उनके साथ प्रॉफिट शेयरिंग के बाद क्या कर सकती हैं, जो साधारण लाभांश बचते हैं या साधारण अंश पर लाभांश की जो दर है उसको वो बढ़ा सकती है। इसके बाद बात आती है शोध्य पूर्वाधिकारी अंशों की दर में कंपनी वित्तीय संरचना में लोच लाने में आसानी अनुभव कर सकती है, क्योंकि जब भी कंपनी अनावश्यक सस्ते इस शोध किया जा सकता है। मतलब जब भी अनावश्यक समझेगी कोई भी कंपनी तब इस पर कोई भी शोध किया जाए। जो शोध पूर्वाधिकार अंश मैंने बताया था कि एक निश्चित तिथि के बाद शोध किया जा सकता है अगर अनिवार्य है तो। तो इस स्थिति में क्या होता है कि एक लाभ के रूप में लिया जा सकता है कि अगर शोध पूर्वाधिकार अंश की दशा है तो उस दशा में कंपनी वित्तीय संस्था में जो है लोच लाने के पर्पज से क्या कर सकती है, शोध ला सकती है। फिर बात आती है कि कंपनी संपत्तियों को प्रभावित किए बिना पूर्वाधिकारी अंशों के द्वारा कंपनी दीर्घकालीन वित्त प्राप्त भी कर सकती है। तो ये जो थे वो उनके लाभ थे। बच्चों ये थोड़े से कठिन शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, मगर आप इसको इजी शब्दों में समझे तो बिल्कुल सरल है कि पहली बात यह है कि पूर्वाधिकारी अंश जो होते हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स जो होते हैं, वो इस प्रकार के शेयर होल्डर्स इसीलिए बनते हैं या उनकी इस तरह के शेयर होल्डर्स बनने के पीछे यही कारण होता है कि एक फिक्स्ड रेट पे उनकी जो परसेंटेज है या लाभांश प्राप्ति वो उनको होती रहे, मतलब उनकी आय बनी रहे। दूसरी चीज़, उनका जो किसी भी प्रकार का मैनेजमेंट पर कंट्रोल नहीं होता है क्योंकि उनको वोट देने का अधिकार नहीं होता। तीसरी चीज़, अगर कंपनी जो है वो लाभ पूर्वाधिकारी अंशधारी के लाभांश की दर को स्थायी रखती है और वो इक्विटी पर व्यापार कर रही है तो बाद में वो क्या कर सकती है, जो साधारण अंश हैं उन पर लाभांश की दर को बढ़ा सकती है। किसके बाद? जब भी वो जो लाभांश तय किए गए हैं फिक्स्ड रेट पर, वो पूर्वाधिकारी अंशों को देने के बाद वो फिर से साधारण अंशों पर लाभांश की दर को बढ़ा सकती है। चौथा, जैसे कि हमने समझाया कि शोध्य पूर्वाधिकारी अंश की दिशा में अगर कोई कंपनी चाहती है कि किसी भी पूर्वाधिकार अंशधारी के उसमें शोध किया जाए तो वह आसानी से शोध कर सकती है। और साथ ही साथ जो कंपनी जो है वो संपत्तियों को प्रभावित किए बिना वो क्या कर सकती है, पूर्वाधिकारी अंशों के द्वारा कंपनी जो है लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए वित्त प्राप्त कर सकती है। इसमें कभी भी वित्त की जो प्राप्ति होती है वो लॉन्ग टर्म के लिए की जाती है, क्योंकि एक फिक्स्ड रेट पे जो होता है लाभांश प्राप्त होता है पूर्वाधिकारी अंशधारियों को, इसीलिए इसमें जो भी वित्त प्राप्त होगा वो लॉन्ग टर्म बेसिस पे ही किया जाएगा। तो एक डिटेल और साथ ही साथ समरी के साथ मैंने आपको इनसे होने वाले लाभ को समझाया है। आगे बढ़ते हैं और इनसे होने वाली हानियों को जानने की कोशिश करते हैं और समझते हैं कि उनसे होने वाली हानियाँ क्या हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह कंपनी पर अन्य प्रकार की अंशधारियों के पहले एक स्थायी दर से लाभांश देने का स्थायी भार डाल देती है। बिल्कुल सही बात है। कंपनी पर एक प्रेशर होता है कि कभी भी जो प्रॉफिट्स गेन होंगे या लाभांश प्राप्त होगा, वो सबसे पहले किसको जाएगा? फिक्स्ड रेट में। वो सबसे पहले जाएगा इन पूर्वाधिकारी अंशधारियों को, यानी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को। तो ये कंपनी पर लोड होता है, ठीक है। दूसरी बात आती है कि विनियोजकों की दृष्टिकोण से पूर्वाधिकारी अंशधारी जो थे अधिक लाभदायक नहीं होते क्योंकि उन्हें वोट देने का अधिकार नहीं होता। Because they are not allowed to vote and they are not having any kind of control over the company's management. कहने का मतलब है कि उनको वोट देने का अधिकार नहीं है और वह नियंत्रण नहीं रखते कंपनी के किसी भी प्रकार के कार्य को करने में या उसके विकास एवं विस्तार में। हम तीसरे हानि की तरफ बढ़ते हैं। तीसरी हानि कहती है कि पूर्वाधिकारी अंशधारी को काफ़ी हानि उठानी पड़ती है। किस स्थिति में? यदि कंपनी के प्रबंधक शोध पूर्वाधिकारी अंशों का भुगतान मंदी के समय करें तो इस स्थिति में वो क्या करते हैं, जो शोध पूर्वाधिकार के पूर्वाधिकारी होते हैं वो इस समय मंदी के समय अपने अंशों के भुगतान लेना पसंद नहीं करते, क्योंकि मंदी के समय जब भुगतान होगा तो इट इज़ ऑब्वियस कि प्रॉफिट कम हो रहा है तो परसेंटेज भी कम ही मिलेगा उनको, है ना। तो वो मंदी के समय उन भुगतानों को लेना पसंद नहीं करते। फिर ऋण पत्र की बात आती है कि ऋण पत्र तथा सरकारी प्रतिभूति यानी जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हैं उसकी तुलना में जो प्रेफरेंस शेयर्स होते हैं वो पूंजी प्राप्त करने की लागत ज़्यादा होती है। बिल्कुल सही बात है। ये जो होते हैं इनकी जो आय होती है वो कंपैरेटिवली जो ऋण पत्र है जिसे हम बोरोड फंड में आगे पढ़ेंगे, और दूसरी चीज़ सरकारी प्रतिभूतियाँ यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़, इनकी तुलना में इनकी जो रेट ऑफ कह सकते हैं आय है, है ना, वो ज़्यादा होती है। और बैंक और बीमा कंपनियाँ जो होती हैं इस प्रकार के अंशधारियों का विरोध करती हैं, क्योंकि कंपनी को अगर जब भी प्रॉफिट होता है तो ये प्रॉफिट जो होता है एक फिक्स्ड परसेंट के रूप में इन पूर्वाधिकारी अंशधारियों के साथ शेयर होता है। ठीक है, इफ़ कंपनी कभी लाभ में भी जा रही है तो थोड़ा ना थोड़ा प्रॉफिट जो है इनके साथ उनको शेयर करना पड़ता है, क्योंकि इनकी आय उस कंपनी पर ही डिपेंड करती है।
तो बच्चों इस तरीके से हमने पूर्वाधिकारी अंशों को भी जाना है, है ना, समता अंश और पूर्वाधिकार अंश। आशा है दोनों चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी, बिकॉज ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था इस चैप्टर का। हम आगे चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की ओर, जिसे हम कहते हैं लाभ का पुनर्विनियोजन या अवतरित लाभ, है ना। इसके अलावा इसे हम इंग्लिश में कहते हैं ploughing back of profits and reinvestment of earning. अब जैसे कि आपको ये शब्द एकदम क्लियर है, इसकी मीनिंग आप आसानी से समझ सकते हैं कि ये क्या कहना चाहता है। एक साधारण शब्दों में मैं बताऊं कि जब भी किसी कंपनी को कोई प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, लाभांश हो रहा है, किसी वर्ष लाभांश मिला, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया, सबसे पहले क्रेडिटर्स को जिनसे ऋण लिए थे उनको दिया, उसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को दिया, उसके बाद जो साधारण अंशधारी थे या समता अंशधारी थे उनमें वो बटा, ठीक है। उसके बाद भी अभी भी प्रॉफिट्स का एक अच्छा खासा अमाउंट बचा है, तो उन्होंने क्या किया, अब ये जो फंड बचा हुआ है उसको फिर से इन लोगों के बीच डिस्ट्रीब्यूट ना करके अपने सेफ हैंड्स में बैक में या पीछे करके एक सेफ्टी के पर्पस के रूप में रख लिया। इसे हम आंतरिक वित्त या निजी वित्त भी कह सकते हैं। और अगर हम कहें कि इसे हम हिंदी में एक बहुत अच्छा शब्द आता है, इसे हम सामान्य संचय कोष भी कह सकते हैं, क्योंकि इस स्थिति में क्या होता है कि अब जितने भी प्रॉफिट हमने गेन किए थे सारे हमने क्या किए हैं, सारे क्लियर कर दिए हैं। मतलब जितने लोगों से जाए ऋणदाताओं से ऋण लिया था, क्रेडिटर्स से, ठीक है, उसके बाद प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जो फिक्स्ड रेट पे उनका परसेंटेज देना था वो भी दे दिया, सामान्य अंशधारियों में भी वितरित कर दिया। अब जो बचा हुआ पार्ट है उसी में हम क्या कर रहे हैं, इसको अपने पास सेव करके रख रहे हैं। जैसे आप अपने लिए सेविंग्स करते हैं ना, सेम बात कंपनियां भी करती हैं। आप सेविंग्स क्यों करते हैं? इन फ्यूचर अगर आपको कोई ऐसे नेसेसिटी आ गई या इम्पोर्टेंट काम आ गया, उसके लिए आपके पास सेविंग अकाउंट में या कुछ सेविंग्स रहनी चाहिए ताकि ज़रूरत पड़ने पर आप काम कर सकें। तो बिल्कुल उसी कॉन्सेप्ट पे ये प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स या री इन्वेस्टमेंट ऑफ अर्निंग काम करता है, जिसे हम हिंदी में कहते हैं लाभ का पुनर्विनियोजन। अब ये जो है उसी कॉन्सेप्ट पे काम करता है कि ये लोग कंपनी के विकास एवं विस्तार के लिए जो फंड लगता है वो इसी में से लेते हैं, ठीक है। अब कंपनी में अलग-अलग चेंजेस आ सकते हैं, वो अपने प्रोडक्ट को सेल करने का तरीका चेंज कर सकता है, नए प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। तो कंपनी को इसके लिए फंड चाहिए। फंड कहाँ से लाएगा हमेशा कंपनी? हमेशा ऋणदाताओं से कर्ज लेता रहेगा? नहीं। जब उसके पास एक्स्ट्रा फंड है तो उसको क्यों अननेसेसरी डिवाइड करना है ना, तो उसको क्या करना है, उसको एज अ सेविंग रखना है अपने पास, जैसे आप लोग रखते हैं, और जब नेसेसिटी हो तब नेसेसिटी के अकॉर्डिंग उसको निकालना है, ताकि वो कंपनी के बेनिफिट्स में या कंपनी के अच्छे कार्यों में इस्तेमाल किया जा सके। तो बच्चों यही होता है लाभ का पुनर्वियोजन या प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट्स। अब देखिए एक आ, हर पक्ष के दो पहलू होते हैं ना, तो वैसे इसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि सेविंग करना बहुत अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन एक्स्ट्रा सेविंग करना सही नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आप कंपनी के पर्सपेक्टिव में अगर हम देखें कि अगर कोई कंपनी है, सेविंग का पर्सपेक्टिव देख रहे हैं अभी, ठीक है, कि सब उसने क्या किया, अपने क्रेडिटर्स को भी पैसा दे दिया जितना ज़रूरत था, रिक्वायर्ड था, हर मंथ उनको जाता था, या ईयरली बेसिस पे जाता था। दूसरा, उन्होंने जो प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को भी जिस रेट से, फिक्स्ड रेट से लाभांश दिए जाते थे वो दिए। तीसरी चीज़ होती है कि समता अंश के को जितना भी पैसा देना था या उनके साथ जितना लाभांश शेयर करना था किया। अब उसके बाद बचे हुए पैसे से वो क्या कर रहे हैं, अपनी कंपनी की सेफ्टी के लिए पैसे इकट्ठा कर रहे हैं। लेकिन अगर इसी तरीके से हम देखें कि अब इन लोगों को उनमें से कुछ अमाउंट निकाल करके हम सेफ्टी या सेविंग्स में लें तो उसमें क्या होगा, ये जो शेयर होल्डर्स या क्रेडिटर्स हैं या जो ऋणदाता कह सकते हैं या अंशधारी हैं, वो अपना हाथ धीरे धीरे खींच लेंगे और कंपनी का विकास एवं विस्तार जो होना चाहिए वो नहीं होगा और कंपनी जो है समापन की ओर चली जाएगी। तो हर एक कॉन्सेप्ट जो है एक एंड तक सही है, दूसरे एंड में वो कहीं ना कहीं गलत हो जाता है। तो जहाँ तक सही है, हमें किसी भी व्यवसाय को, हमें या किसी भी व्यवसाय को उस कॉन्सेप्ट को वहीं तक फॉलो करना है। आइए इस कॉन्सेप्ट को और डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि इस कॉन्सेप्ट में आगे और भी क्या-क्या चीज़ें सम्मिलित की गई हैं। अब हमने जो प्लोइंग बैक है, है ना, ऑफ प्रॉफिट्स, उसके कॉन्सेप्ट को जान लिया है, इसके उद्देश्य को भी हमने एक रफली समझ लिया है। आइए एक कुछ अच्छे शब्दों में उसको और अच्छे तरीके से जानने की कोशिश करते हैं और वो कुछ अच्छे शब्द, अच्छे वाक्य आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार हैं। आइए देखते हैं क्या कहता है पहला स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट कहता है कि जो इसका पहला उद्देश्य है वो है कंपनी के सुधार, विकास एवं विस्तार करने के लिए वह नई संपत्तियों का क्रय करने के लिए किया जाता है। बिल्कुल सही बात है, अभी तक हम इसी चीज़ की बात कर रहे थे कि सेविंग्स जो हैं हम किसी भी चीज़ को और आगे बढ़ाने के लिए कर रहे हैं। अब कंपनी के विकास एवं विस्तार की बात कर रहे हैं तो उसके लिए इस प्रकार के फंड की आवश्यकता होती है और वहीं इस प्रकार के फंड को इस्तेमाल किया जाता है। ये इसका पहला उद्देश्य होता है। दूसरा उद्देश्य कहता है कि पुरानी संपत्तियों के प्रतिस्थापन के लिए किया जाता है। तीसरा कहता है कि कंपनियों की कार्यशील पूंजी की आवश्यकता को पूरा करने के लिए किया जाता है। बिल्कुल सही बात है। पुरानी संपत्तियों का प्रतिस्थापन कैसे होगा? मान लीजिए हम कभी लॉस में थे कोई व्यवसाय, उस समय उन्होंने क्या किया, अपना कुछ जो कैपिटल था या फिक्स कैपिटल ऋणदाताओं के पास उधार पे रख दिया, ठीक है, तो उसको छुड़ाने में या अपनी कोई ज़मीन को किस तरह सिक्योरिटी में दे दिया और उस पर लोन ले लिया, तो उसको छुड़ाने के लिए इस प्रकार की सेविंग्स को यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो ये दूसरे पॉइंट का एक्सप्लेनेशन था कि पुरानी संपत्तियों के प्रतिस्थापन के लिए। तीसरा पॉइंट का एक्सप्लेनेशन क्या हो सकता है कि कंपनी की कार्यशील पूंजी अब वर्किंग कैपिटल क्यों ज़रूरी है, डे टू डे वर्किंग के लिए ज़रूरी है। भाई इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बड़ा खड़ा किया है, यहाँ पे इतने सारे एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, तो उनकी सैलरी देना है, वेजेस देना है, training and training programmes organise कराने हैं, साथ ही साथ मशीनों की सर्विसिंग करानी है, मशीन रिप्लेसमेंट कराने हैं, इंफ्रा को अपडेटेड रखना है, नए टेक्नोलॉजी से अपडेट करना है अपने सारे सिस्टम्स को, तो इसलिए सेविंग्स ज़रूरी हैं। तो ये जो पुनर्विनियोजन है लाभ का, वो इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए किया जाता है। और चौथा और इसका अंतिम उद्देश्य होता है कि कंपनी के पुराने ऋणों के भुगतान के लिए, जैसे मैंने कहा कि कोई ऋण लिया हुआ है उसके भुगतान के लिए, और अगर कोई प्रॉपर्टी उसमें फंसी हुई है एज ए सिक्योरिटी, तो उसको बाहर निकालने के लिए भी जो इस प्रकार की सेविंग्स का यूज़ किया जाता है या इस प्रकार के लाभों का संचय किया जाता है। अब इसके कॉन्सेप्ट और उसके उद्देश्य को अच्छे से जान लिया है और हमने समझ लिया है। आइए अब हम देखते हैं कि जो लाभों के पुनर्नियोजन से क्या-क्या लाभ होते हैं। तो पहले दो लाभ हम देखते हैं कि पहला तो है कंपनी को लाभ। कंपनी के लाभ के बेसिस पर हम देखते हैं कि कंपनी को किस प्रकार के लाभ प्राप्त होते हैं। पहला जो है मंदी के प्रभावों को दबाना, ठीक वही बात, मंदी काल में जब भी व्यवसाय जो है उसको किसी न किसी प्रकार का लॉस हो रहा है, ठीक है, तो जब किसी कंपनी के पास एट द बैक क्या होता है, सेविंग अकाउंट में कुछ सेविंग्स होगी, तभी मंदी काल में वो क्या कर सकता है, अपने व्यवसाय को बचा कर रख सकता है। अगर कोई व्यवसायी अपने पास सेविंग्स नहीं रखेगा या ऐसा अमाउंट नहीं रखेगा या ऐसा फंड नहीं रखेगा जो कि ज़रूरत पड़ने पर उसे काम आए, तो मंदी काल में उसको एक बहुत बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। साथ ही साथ ऐसा भी हो सकता है कि उसका जो बिजनेस है वो समाप्ति की ओर चला जाए, है ना, व्यवसाय समापन की ओर चला जाए। तो इस स्थिति से बचने के लिए, मंदी काल में जो आने वाली विषमताएं हैं उनसे बचने के लिए सीधी सी बात है कि इस प्रकार की सेविंग्स की बहुत आवश्यकता होती है और लाभों का पुनर्वियोजन करना आवश्यक होता है। ये कंपनी के लिए फर्स्ट बेनिफिट होता है, पहला लाभ होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा लाभ होता है आधुनिकीकरण तथा विस्तार की आवश्यकता होती वित्त में। अब बच्चों देखिए, हम आ, अपने रोज़मर्रा के जीवन में देख रहे हैं कि रोज़ नई नई चीज़ें आ रही हैं मार्केट में, ठीक है? और टेक्नोलॉजिकली जो देश दुनिया है वो साउंड हो रहा है, अपडेट हो रहा है। तो इस स्थिति में अगर किसी व्यवसायी को व्यवसाय चलाना है तो उसे भी टेक्नोलॉजिकली अपडेट होना पड़ेगा, उसको भी अपने इंफ्रा को अपडेट रखना पड़ेगा, अपने सारे टेक्नीशियंस को अपडेट रखना पड़ेगा, अपने जितने भी संसाधन वो यूज़ कर रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, उसे भी उसे अपडेट रखना पड़ेगा, है ना? तो इस स्थिति में क्या होता है कि कंपनी को मॉडर्नाइजेशन की और डेवलपमेंट की ज़रूरत है, तो यहाँ पर भी उसे फंड की आवश्यकता होती है। तो ये फंड कहाँ से मिलेगा? लाभ के पुनर्वियोजन के द्वारा, जो हमने सेविंग्स की है या व्यवसायी ने जो सेविंग्स की है उसके द्वारा ही ये इस प्रकार के एक्सपेंसेस को बियर कर सकता है। अभी हम देखते हैं कि अब अगर नहीं होगा, अगर इस प्रकार के लाभों का पुनर्वियोजन नहीं होगा तो किस प्रकार की सुविधाओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। अगर या फिर हम इसको अच्छे शब्दों में पॉजिटिव स्टेटमेंट के साथ कह सकते हैं कि जब हम लाभ का पुनर्वियोजन करते हैं तो किस प्रकार की सुविधाएँ प्राप्त होती हैं। तो पहली सुविधा ये प्राप्त होती है कि बाहरी स्रोतों पर निर्भर नहीं रहना पड़ता फंड के लिए, ठीक है, कि अपनी कंपनी को अपडेट करना है तो भाई अब किसी से ऋण मांगना पड़ेगा क्योंकि अपने पास तो सेविंग्स है नहीं। फॉर एग्जाम्पल आप ही को अचानक आ, कोई आवश्यकता पड़ गई, ठीक है, तो आपने तो अपने महीने की सैलरी पूरी ख़त्म कर दी, कुछ सेव नहीं किया, अब बीच में कुछ आवश्यकता पड़ी है तो किसी को कॉल कर रहे हैं, भाई तेरे पास हज़ार रुपये है क्या, मुझे ये बहुत इंपॉर्टेंट काम करना है, तो उसके बाद जब आएगा मैं तुझे नेक्स्ट मंथ पे कर दूंगा। ये एक छोटा सा उदाहरण था, लेकिन कंपनी के इतने छोटे-छोटे खर्च नहीं होते, उसके पास जो खर्च होते हैं वो कई बड़े अमाउंट में खर्च होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें कंपनी कर नहीं कर सकती। उनको क्या है, अगर ऋण लेना है तो वो हज़ार रुपये ऋण से कुछ नहीं होगा, उनको एक बड़ा अमाउंट लगेगा। तो अगर कंपनी अपने पास प्रॉपरली सेविंग करती है तो ये जो ऋण लेने वाली बात है बाह्य स्रोत से ये पूरी तरीके से समाप्त हो जाती है। दूसरी चीज़, कंपनी की संपत्तियों पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दूसरी चीज़ ये भी नहीं करनी पड़ती, अगर साधारण भाषा में देखें हम क्या करते हैं कि जैसे गोल्ड लोन की बात कर लें, हमने क्या किया कि हमें एक ज़मीन पसंद आई, हम ज़मीन खरीदना चाहते हैं, बट एट अ टाइम हमारे पास उतना एक अमाउंट नहीं है, तो हमने क्या किया, गोल्ड लोन ले लिया। उसमें क्या किया, हमने अपने पास जो गोल्ड रखा था उसको एज ए सिक्योरिटी बैंक को दे दिया, उसने हमको लोन दे दिया, ठीक है। तो सिक्योरिटी पर्पज से हमने अपने जो कैपिटल है या हमारा जो धन राशि है या हमारे पास जो असेट है हम कह सकते हैं, उसको क्या कर दिया, ऋण के रूप में, एक सिक्योरिटी के रूप में ऋण लेने के लिए दे दिया किसी को। तो ये सब काम नहीं करना पड़ता अगर हम लाभों का पुनर्वियोजन करते हैं। तो आइए इसके आगे आने वाले लाभों को अच्छी तरीके से जानते हैं और समझते हैं, देखते हैं कि और कौन-कौन से लाभ जो हैं वो लाभों के पुनर्वियोजन से प्राप्त होते हैं। आइए अब अगले लाभ को देखते हैं जो है स्थिर लाभांश नीति अपनाना। बिल्कुल सही बात है कि इससे जो है एक स्थिर लाभांश नीति को अपनाया जा सकता है कि मतलब एक कंटिन्यूटी के बेसिस पे आपको लाभांश प्राप्त हो रहा है और उससे जो फंड जनरेट हो रहा है, आप उससे कंपनी के विकास एवं विस्तार में कार्य कर सकते हैं। फिर साफ मौसम का साथी पर निर्भरता नहीं, बिल्कुल सही बात है। अगर आपके पास सेविंग्स में फंड है तो क्या आपको अलग अलग चीज़ों पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा। अगर आपका कोई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या कोई बिजनेस है जो कि मौसम पे बेस्ड है तो आपको मौसम पर डिपेंडेंट होना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि सेविंग्स आपके पास है, अगर कुछ लॉस भी हो रहा है तो आप उस लॉस को वहन कर सकते हैं या आप उसको टाइम से पहले भी वो काम कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया था कि मंदी काल में ये बहुत मदद करता है, अगर आपके पास सेविंग्स है तो सेम यही चीज़ यहाँ पर भी बात होती है। और हास की कमी की पूर्ति, मंदी काल में मैंने बताया था कि जिस तरीके से लॉस होते हैं या कभी आपको लॉस हो रहा है तो उस स्थिति में जो लॉस है उसको हम कैसे उससे कोप अप कर सकते हैं या उबर सकते हैं, तो ये जो फंड होते हैं हमारे पास सुरक्षित रखे जाते हैं या सामान्य संचय कोष जिसे हम कह रहे हैं, ये जो कोष होते हैं ये हमें हास की कमी की पूर्ति करने में मदद करते हैं। फिर बॉन्ड या ऋण पत्रों के भुगतान में सुविधा देते हैं, बिल्कुल सही बात है। जब आप प्रॉफिट्स के टाइम चल रहे हैं, प्रॉपर प्रॉफिट्स आ रहे हैं आपके पास, है ना, उस स्थिति में क्या कर सकते हैं, जितने भी आपने ऋण पत्र लिए हुए हैं, बॉन्ड्स लिए हैं, उनसे आप मुक्ति पा सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप ऋण पत्रों और बॉन्ड की बात करेंगे तो इस पर ब्याज लगता है, फिक्स्ड रेट पे आपको इनके धारियों को देना पड़ता है। और आपकी सेफ्टी मेजर्स को भी देखते हुए या व्यवसाय के सेफ्टी मेजर्स को भी देखते हुए जो वो बॉन्ड या ऋण पत्रों की भुगतान की सुविधा उसमें आसानी से कर सकता है। पूरा नहीं न भी कर पाया तो एक बड़ी अमाउंट दे सकता है जिससे उसका ब्याज जो है आगे के लिए जो इंटरेस्ट है वो कम हो जाएगा, ठीक है। तो अभी तक हमने पढ़ा कि कंपनियों को क्या लाभ है, अब हम देखते हैं कि अंशधारियों को किस प्रकार के लाभ प्राप्त हैं। तो पहला जो लाभ है विनियोग की सुरक्षा। तो उसमें किस प्रकार की सुरक्षा प्राप्त होगी? पहला, उनके विनियोग काफ़ी सुरक्षित हो जाएँगे, मतलब उनको एक प्रॉपर आय मिलेगी जो उन्होंने विनियोग किया हुआ है, उनको प्रॉपर रिटर्न्स मिलते रहेंगे, तो इस स्थिति में उनका जो विनियोग है वो सुरक्षित हो जाएगा। दूसरी चीज़, लाभांश की दर नहीं घटेगी, जो रेट डिसाइडेड है कि इतना फिक्स्ड रेट में उनको जो है प्रॉफिट्स दिए जाएँगे या लाभांश उनको दिए जाएँगे, तो वही रेट्स हमेशा कंटिन्यू रहेंगे, वो रेट्स घटेंगे नहीं। तीसरी चीज़ की कंपनी जो है अगेन मौसमी प्रतिक्रियाओं एवं व्यावसायिक उतार चढ़ाव को आसानी से सामना कर सकती है, बिल्कुल सही बात है, कंपनी को इन पर डिपेंडेंट होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये फर्स्ट पॉइंट था कि विनियोग को किस प्रकार की सुरक्षा प्राप्त होगी। फिर दूसरी बात है कि अंशों के बाजार मूल्यों में वृद्धि, बिल्कुल सही बात है, जैसे ही कंपनी प्रॉफिट गेन करती है या प्रॉफिट में चलती है और ये जो सेविंग्स फंड हैं वो हेल्प करते हैं शेयर के जो मार्केट वैल्यू है उसको बढ़ाने के लिए। फिर लाभार्जन क्षमता में वृद्धि, बिल्कुल सही बात है कि ये जो फंड है कंपनी को मदद करेंगे उसके विकास एवं विस्तार के लिए, साथ ही साथ लाभार्जन को अधिक से अधिक मात्रा में अर्न करने के लिए या प्राप्त करने के लिए। उसके बाद आती है अधिकार से बचना, और ये जो है अन्य जो अंशधारी हैं जो अपना अधिकार जमाते हैं उनके अधिकारों से भी बच सकते हैं, जो उनके जो फिक्स्ड रेट में जो फंड्स हैं उनको लाभांश है उनको समय समय पर दे करके जो उनका एक बीच में मध्यस्थ बनने का तरीका या कंपनी को कंट्रोल करने के लिए वो चाहते हैं, उन चीज़ों से कंपनी क्या कर सकती है, बच सकती है और अपने आप को सुरक्षित रख सकती है। तो अभी तक हमने देखा कि जो दो लाभ देखे, एक तो कंपनी को लाभ प्राप्त हुआ, दूसरा हमने देखा अंशधारियों को भी लाभ प्राप्त हुआ। आइए अब हम देखते हैं कि समाज एवं राष्ट्र को किस किस प्रकार की लाभ प्राप्त होते हैं इससे। तो जो लाभ है, पहला है कि शीघ्र पूंजी निर्माण का लाभ प्राप्त होता है। बिल्कुल सही बात है कि हम जब भी सेविंग्स करते हैं तो एक समय के बाद हमारे पास एक अच्छा खासा अमाउंट तैयार हो जाता है। तो यही बात व्यवसाय में भी होती है। एक, एक बड़ा एक व्यवसायी अपने प्रॉफिट्स को अगर सेव करके रखता है तो उस स्थिति में भी क्या होता है कि उसके पास जल्दी ही एक बहुत बड़ा अमाउंट तैयार जाता है जिसको वो कहीं अच्छे तरीके से इन्वेस्ट कर सकता है या री इन्वेस्ट कर सकता है, कह सकते हैं। दूसरा, उच्च जीवन स्तर है ना, अपडेट कर सकता है, जो लिविंग पैटर्न है, ये लिविंग स्टाइल है वो हाई हो जाएगी, उनका जीवन जीवन जीने का जो तरीका है वो उच्चतम रेट पे चला जाएगा। फिर संस्थाओं की क्रियाएं सुचारू रूप से एवं नियंत्रित रूप से चलेंगी, मतलब कोई भी कार्य करना है, फंड नहीं है इसलिए वो कार्य रुकेगा नहीं, ठीक है। फंड की आवश्यकता कहाँ जहाँ भी है वो फंड उनको प्रॉपरली वहाँ मिलेगा, लेकिन रीज़न जेन्युइन होना चाहिए कि इस कार्य के लिए फंड की आवश्यकता है। और अंतिम है आधुनिकीकरण के उपयोग के लिए शीघ्र वित्त की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही बात है कि जब भी कंपनी का आधुनिकीकरण करना है तो उसके लिए एक शीघ्र वित्त की आवश्यकता होती है। तो बच्चों इस तरीके से हमने तीन तरीके से लाभ प्राप्त हो रहे हैं उनको जाना। अब आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार हानियाँ होती हैं और यह कौन-कौन सी हानियाँ हैं जिनका सामना करना पड़ता है।